हेलो दोस्तों, welcome to Uttarakhand GK very easy tricks. और आज से हम दोस्तों फिजिक्स यानी कि भौतिक विज्ञान का क्रैश कोर्स स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम सेंट्रल लेवल तथा स्टेट लेवल दोनों में आपके लिए काफ़ी हेल्प करेगा ये क्रैश कोर्स। तो आप इन प्रश्नों को जरूर नोट करते हुए चलिएगा। टॉपिक वाइज मैं आपको पूरा क्रैश कोर्स कंप्लीट कराऊंगा। हमने केमिस्ट्री का भी स्टार्ट कर रखा है और फिजिक्स का भी मैं आज से स्टार्ट करने वाला हूं। और ये जो आपका क्रैश कोर्स होगा फिजिक्स का दोस्तों, एसएससी, रेलवे, उत्तराखंड के लिए UKPSC, UKSSSC और साथ ही साथ यूटेट, सीटेट, जितने भी एग्जाम्स में सेंट्रल तथा स्टेट लेवल के Science आती है वहाँ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है फिजिक्स का क्रैश कोर्स। तो कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों के बारे में हम मोटे मोटे तौर पर बात करेंगे इस क्रैश कोर्स में। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें, और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो हमारा चैनल भी सब्सक्राइब जरूर करें, और उसके बगल में जो बेल आइकन की की बनी हुई आती है उसे भी प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यूसली मिलते रहे। तो आज हम बात करने वाले फिजिक्स में जो हमारा पहला लेसन है यांत्रिकी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहला, Science शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? तो Science शब्द की उत्पत्ति हमारी लैटिन शब्द सिंटिया से हुई है। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, Science शब्द की उत्पत्ति सिंटिया से हुई है जो कि लैटिन शब्द है, ठीक है। सिंटिया का अर्थ क्या होता है? तो सिंटिया का अर्थ होता है हमारा ज्ञान या जानना, यानी कि नॉलेज या जानना होता है सिंटिया का अर्थ, ठीक है। अगला प्रश्न, विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत द्रव्य यानी कि मैटर तथा ऊर्जा यानी कि एनर्जी और उनके पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, क्या कहलाती है? तो कहलाती है दोस्तों भौतिकी। भौतिकी कहलाती है। इसके अंदर हम मैटर की शाखाओं का अध्ययन करते हैं या फिर एनर्जी की शाखाओं का अध्ययन करते हैं, या फिर उससे रिलेशन में जो भी क्रियाएं होती हैं हमारी, कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें हुई, उन सब का जो अध्ययन करते हैं वो आती है भौतिकी में। अगला प्रश्न, जिसे संख्या के रूप में प्रकट किया जा सकता है उसे क्या कहते हैं हम? राशि कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न, किसी राशि को मापने के लिए उस राशि की एक निश्चित पर्याप्त मात्रा लेकर एक मानक लेते हैं, जो उस राशि का क्या कहलाती है? मात्रक कहलाती है, ठीक है। अब आपको बता दूं मैं दोस्तों, दो चीज़ें होती है, एक तो राशि होती है, एक मात्रक होता है, ठीक है। जिसे क्या होता है, संख्या के रूप में प्रकट किया जा सके उसे कहते हैं हम राशि, और जिसे नापने के बाद, जिसे मापने के बाद मतलब एक मानक मान में उसे चेंज करते हैं उसे हम कहते हैं मात्रक। जैसे कि आप मेनली बात आती है कि राशियाँ क्या होती हैं। राशियाँ वे चीज़ें होती हैं जिन्हें हम माप सकते हैं, यानी कि जिनका आंकिक मान दिया जा सकता है और जिसके माध्यम से वो मान दिया जाता है उसे हम कहते हैं मात्रक, ठीक है। तो मेन टाइप है, सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए है मूल राशियाँ तथा व्युत्पन्न राशियाँ, यानी कि मूल राशियाँ कितनी और मूल मात्रक कितने हैं, तो उसके बारे में जरा सा बात कर लेते हैं हम। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर दोस्तों ये है कि फिजिक्स का जितना भी खेल है ना वो मूल राशियों और मूल मात्रक पे डिपेंड है। अगर आपको मूल राशियाँ और मूल मात्रक अच्छे से याद होंगी तो आप व्युत्पन्न राशियाँ आसानी से निकाल सकते हैं। तो एग्जाम में इंपॉर्टेंट प्रश्न पहले तो यही पूछा जाता है कि कितनी मूल राशियाँ होती हैं और कितने मूल मात्रक होते हैं। तो सात मूल राशियाँ होती हैं और सात मूल मात्रक होते हैं, ठीक है। तो आप इनको याद कर लीजिएगा, ये साथ ही साथ कभी कभी क्या होता है ऑप्शन में दे देता है कि इसमें से कौन सा मूल राशि नहीं है या इसमें से कौन सा मूल मात्रक नहीं है, तो आपको ये सात मूल राशियाँ और मूल मात्रक तो अच्छे तरीके से याद ही होनी चाहिए। अब मूल राशियाँ क्या होती हैं? ऐसी भौतिक राशियां जो किसी अन्य राशि पर निर्भर नहीं करती, यानी कि इंडिपेंडेंट बॉडी होती है, वो किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करेगी। लेकिन अगर वहीं हम व्युत्पन्न राशियों की बात करें, जो हम मात्रक से मेनली याद करते हैं, इन सातों को छोड़कर जितनी भी हमारी राशियां होती हैं वो व्युत्पन्न राशियां होती हैं, ठीक है, या फिर व्युत्पन्न मात्रक होंगे। व्युत्पन्न मात्रक क्या होते हैं या राशियाँ क्या होती हैं जिन्हें हम किसी दूसरे की हेल्प से बनाते हैं, यानी कि जिसे हम मूल राशियों की हेल्प से बनाते हैं उसे हम कहते हैं व्युत्पन्न राशियाँ। अब बात कर लेते हैं साल सात जो मूल राशियाँ हैं वो क्या क्या है हमारी: लंबाई, द्रव्यमान, समय, विद्युत धारा, ताप, ज्योति तीव्रता और पदार्थ की मात्रा। ये जो है दोस्तों सात मूल राशियां हैं, ठीक है। और सात मूल मात्रक क्या है? लंबाई का ही मात्रक होता है मीटर, जो मूल मात्रक है, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम, ये भी मूल मात्रक है, समय का सेकेंड, विद्युत धारा का एम्पियर, ताप का केल्विन, ज्योति तीव्रता का कैंडेला और पदार्थ की मात्रा का मोल। तो ये जो हमारी सात मूल राशियां और सात मूल मात्रक आपको याद करने हैं, ठीक है। अब लंबाई का मात्रक मीटर होता है जिसे एम से प्रेजेंट करते हैं, ठीक है, स्मॉल एम से। द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम, इसे केजी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। समय का मात्रक सेकंड, इसे एस से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर, इसे ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। ताप का मात्रक केल्विन, इसे के से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। ज्योति तीव्रता का मात्रक है कैंडेला, जिसे सी डी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और पदार्थ की मात्रा मोल, मोल का मोल को एम ओ एल से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो ये है दोस्तों इंपॉर्टेंट सात मूल राशियां और सात मूल मात्रक। अब बात करें दोस्तों, एक विमीय सूत्र भी निकलता है, जो एक विमीय सूत्र होता है वो भी इन्हीं राशियों पर डिपेंड करता है, ठीक है। लंबाई का जो विमीय सूत्र होता है वो हम कैपिटल एल से शो करते हैं, ठीक है। द्रव्यमान को हम कैपिटल एम से शो करते हैं और टाइम को हम कैपिटल टी से शो करते हैं। तो इन तीनों के बेस पे ही आपका मैक्सिममली आ जाते हैं जो भी हमारे विमीय सूत्र होते हैं। अभी मैं आपको एक दो एग्जाम्पल भी बताऊंगा, ठीक है। और इससे इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या हैं कि जो हमारा एक मोल बराबर कितना होता है, ठीक है। तो एक मोल बराबर होता है six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, ठीक है। तो ये आप इंपॉर्टेंट याद कर लीजिएगा। पदार्थ की मात्रा की पदार्थ की मात्रा जो हमारी राशि है उसका मूल मात्रक होता है मोल। तो एक मोल बराबर कितना होता है six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। इसे आवोगाद्रो नियतांक भी कहते हैं, ठीक है, एवोग्रेडो कांस्टेंट भी इसको कहा जाता है। तो आप इसे भी जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आगे, आप सभी मूल राशियाँ और मूल मात्रक जरूर याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न, जब कोई दी गई राशि मात्रक के रूप में मापी जाती है तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो ये मापन कहलाती है, ठीक है। अगला प्रश्न, किसी भौतिक राशि को व्यक्त करने के लिए कुछ ऐसे मानकों का प्रयोग किया जाता है जो अन्य मात्रकों से स्वतंत्र होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं हम? मूल मात्रक कहते हैं। मूल मात्रक क्या क्या थे मैंने आपको बताया था। लंबाई का मात्रक मीटर, मूल मात्रक है द्रव्यमान का किलोग्राम, समय का सेकेंड, ताप का केल्विन, विद्युत धारा का एम्पियर, ज्योति तीव्रता का कैंडेला और पदार्थ की मात्रा का मोल। ये सभी क्या थे? मूल मात्रक थे, ठीक है। अब दोस्तों हमारे जो यूनिट सिस्टम है फिजिक्स का, उसमें मेनली तीन टाइप के यूनिट सिस्टम पाए जाते हैं, ठीक है। एक होता है एम के एस, ठीक है, और दूसरा होता है सीजीएस और तीसरा होता है एफपीएस। तो इन तीनों में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है, ठीक है। जो एमकेएस पद्धति होती है ना, इसमें लंबाई को हम मीटर में नापते हैं, द्रव्यमान को किलोग्राम में नापते हैं और समय को सेकंड में नापते हैं, ठीक है। सीजीएस पद्धति में क्या है, लंबाई को हम सेंटीमीटर में नापते हैं और द्रव्यमान को हम ग्राम में नापते हैं और समय को हम सेकंड में नापते हैं। एफपीएस सिस्टम में क्या है कि इसमें हम लंबाई को फीट में नापते हैं और जो हमारा आ, क्या कहते हैं उसे द्रव्यमान होता है उसे हम पी पाउंड में नापते हैं, ठीक है, और जो समय होता है उसे हम सेकंड में ही नापते हैं। तो आप इन तीनों में डिफरेंस पक्का भी याद कर लीजिएगा। आपसे पूछता है कि एमकेएस पद्धति में द्रव्यमान को किसमें ना किससे नापते हैं, या फिर सीजीएस पद्धति में जो होता है हमारा द्रव्यमान को किस यूनिट से नापा जाता है। तो सीजीएस में आप याद कर लीजिएगा, जो हमारा एमकेएस पद्धति होती है इसमें लंबाई को मीटर में, द्रव्यमान को किलोग्राम में और समय को सेकंड में। और जो सीजीएस पद्धति होती है इसमें लंबाई को सेंटीमीटर में, द्रव्यमान को ग्राम में, समय को सेकंड में। और जो एफपीएस पद्धति होती है उसमें हम लंबाई को फीट में, द्रव्यमान को पाउंड में और समय को सेकंड में। और ये एक दूसरे से इंटरचेंज करना भी आता है दोस्तों पेपर में कि एमकेएस आपको कुछ दे देगा, ठीक है, आपको कोई भी यूनिट दे देगा, दस किलोग्राम को जो एमकेएस पद्धति में है इसे सीजीएस पद्धति में यानी कि ग्राम में चेंज करो, तो एक किलोग्राम बराबर हज़ार ग्राम, तो दस गुणा हज़ार कर देंगे तो आप वो चेंज हो जाएगा। तो आपको ये भी आना चाहिए कि इन सिस्टमों को चेंज कैसे करते हैं, ठीक है, एमकेएस से सीजीएस में कैसे चेंज करते हैं, सीजीएस से एमकेएस में कैसे चेंज करते हैं, एमकेएस से एफपीएस में, यानी कि तीनों आपको ये रिलेशन पता होनी चाहिए। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल बता देता हूँ, जैसे आपको एमकेएस पद्धति को सीजीएस में चेंज करना है, ठीक है, तो एमकेएस को सीजीएस में चेंज करने के लिए सबसे पहले आप क्या करोगे, मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करोगे, वैसे किलोग्राम को ग्राम में चेंज करोगे और सेकंड तो सेकंड ही रहेगा, ठीक है। तो इस टाइप से मीटर को सेंटीमीटर यानी कि जो हमारी यूनिट है उसके अकॉर्डिंगली हम उसे चेंज कर लेते हैं। अब जैसे कि अगला आप सोच लीजिए कि आपको एमकेएस को एफपीएस में चेंज करना है, ठीक है, MKS change to FPS, तो आप मीटर को पहले फीट में चेंज करेंगे, फिर किलोग्राम को आप पाउंड में चेंज करेंगे और सेकंड सेम रहेगा। तो इसके लिए आपको यूनिट याद होनी चाहिए कि एक किलोमीटर बराबर कितना मीटर होता है, एक किलोग्राम बराबर कितना ग्राम होता है, एक मीटर बराबर कितना सेंटीमीटर होता है, एक किलोग्राम बराबर कितना पाउंड होता है। तो ये सभी आपको रिकॉर्ड्स याद होने चाहिए, तो आप जरूर देख लीजिएगा एक बार बुक में आपको ये सभी चीज़ें मिल जाएंगी। अगला प्रश्न है, कौन सी पद्धति मीट्रिक प्रणाली मीट्रिक पद्धति कहलाती है? तो मीट्रिक पद्धति कहलाती है दोस्तों सीजीएस सब पद्धति। सीजीएस यानी कि लंबाई को सेंटीमीटर में और द्रव्यमान को किलो को ग्राम में और समय को सेकंड में। सीजीएस पद्धति हमारी मीट्रिक पद्धति कहलाती है। अगला प्रश्न, कौन सी पद्धति ब्रिटिश पद्धति कहलाती है? तो ब्रिटिश पद्धति कहलाती है हमारी एफपीएस सिस्टम, ठीक है, ब्रिटिश। तो मीट्रिक सीजीएस और ब्रिटिश एफपीएस। अब एफपीएस में लंबाई को फीट में, द्रव्यमान को पाउंड में और समय को सेकंड में। अगला अगला प्रश्न, एसआई का पूरा नाम क्या है? ये क्वेश्चन तो आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। एसआई का पूरा नाम होता है the system international de units, ठीक है, de system international de units. तो आप इसे याद कर लीजिएगा एसआई का पूरा नाम। अब मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, पहले क्या होता था कि अलग अलग देशों में अलग अलग पद्धतियाँ अपनाई जाती थी, ठीक है। जैसे मीट्रिक पद्धति सीजीएस का किसी देश में सीजीएस, किसी देश में एफ पी एस, किसी देश में एम के एस। तो जिसके कारण क्या होता था, तो वहाँ पर जो जो कम्युनिकेशन बैठाना होता था वह काफ़ी टफ पड़ जाता था। जैसे ऑस्ट्रेलिया की चीज़ कभी यहाँ आएगी तो यहाँ से वो कॉम्बिनेशन नहीं बैठ पाता था। तो इसीलिए क्या हुआ दोस्तों, एक सिस्टम बनाया गया जिसे हम कहते हैं S I system. S I system mainly जो भी हम आजकल यूज़ करते हैं, जो भी पैरामीटर्स यूज़ करते हैं वो एस आई सिस्टम में ही यूज़ करते हैं। और जो एस आई सिस्टम है ना दोस्तों, ये एम के एस पद्धति का ही एक रूप है, ठीक है। यानी कि एम के एस पद्धति को ही आप एस आई सिस्टम कह सकते हो, क्योंकि एस आई सिस्टम में भी लंबाई को मीटर में नापा जाता है, द्रव्यमान को किलोग्राम में नापा जाता है और समय को सेकंड में नापा जाता है। तो एस आई सिस्टम का पूरा नाम क्या है? D system international D units. और एम के एस यानी कि यही एस आई मात्रक होता है। एम के एस पद्धति में जो आपका मात्रक आएगा, जो है राशि होगी, वही आपका एस आई मात्रक भी कहलाता है। तो आप इसे जरूर याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न, लंबाई का मूल मात्रक क्या है? मीटर, मैंने आपको बता दिया। अगला प्रश्न, एक मीटर दूरी को प्रकाश निर्वात में कितने समय में पूरा करता है? तो एक मीटर दूरी को आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बट्टा इतने सेकंड में ये पूरा करता है, ठीक है। देखिए दोस्तों, क्वेश्चंस तो बहुत सारे हैं, टॉपिक भी बहुत सारे हैं, लेकिन मैं उतना सारा यहाँ पे कवर अप नहीं कर पाऊंगा। तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ जो कि आपको एग्जैक्टली एग्जाम में हेल्पफुल रहेंगी। अगला है कि द्रव्यमान का मूल मात्रक क्या होता है? किलोग्राम होता है। द्रव्यमान क्या होता है? मूल राशि है, ठीक है। ताप का मूल मात्रक क्या होता है? केल्विन होता है। तो ये आप जरूर याद कर लीजिए। कुछ लोग इसमें डिग्री सेल्सियस मार के आते हैं तो जो कि गलत होता है, ठीक है। ताप का मूल मात्रक क्या होता है? केल्विन होता है। अगला प्रश्न, खगोलीय इकाई किसे कहते हैं? तो सूर्य तथा पृथ्वी के बीच की माध्य दूरी को खगोलीय इकाई कहते हैं, ठीक है। खगोलीय इकाई क्या होता है? सूर्य और पृथ्वी के बीच की माध्य दूरी खगोलीय इकाई कहलाती है। अगला प्रश्न, निर्वात में प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी क्या कहलाती है? प्रकाश वर्ष कहलाती है, ठीक है। निर्वात में प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी प्रकाश वर्ष कहलाती है। अब मैं आपको बताता हूँ प्रकाश वर्ष से होता क्या है दोस्तों। तो सूर्य की जो किरण होती है ना, सूर्य है, जैसे सूर्य की जो किरण होती है, एक वर्ष में वह जितनी दूरी तय करती है उसी को हम कहते हैं प्रकाश वर्ष। एक वर्ष में सूर्य की किरण जितनी दूरी तय करेगी उसे हम कहते हैं प्रकाश वर्ष। और दूरी को मापने के लिए ही प्रकाश वर्ष का यूज किया जाता है। तो एग्जाम में प्रश्न आता है कि प्रकाश दूरी मापने के लिए किसका प्रकाश वर्ष का यूज क्यों किया जाता है? तो दूरी मापने के लिए प्रकाश वर्ष का यूज किया जाता है। तो आप जरूर याद कर लीजिएगा दूरी मापने के लिए, ठीक है। यानी कि प्रकाश वर्ष हमारा दूरी का मात्रक है। अब बात आती है कि एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है। तो एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन, ठीक है। कितना होता है? Nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन होता है एक प्रकाश वर्ष बराबर। और प्रकाश की चाल क्या होती है ये भी पूछा जाता है। तो तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकेंड क्या होती है हमारी प्रकाश की चाल होती है। तो आप इन दोनों को जरूर याद कर लीजिएगा। एक प्रकाश वर्ष बराबर nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन और प्रकाश की चाल होती है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और यह दूरी को मापने की एक इकाई है, तो आप जरूर इसे याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और एक और प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है कि दोस्तों जो प्रकाश होता है वो पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है? तो I think आठ मिनट दस सेकेंड के आसपास का वो समय लेता है, ठीक है। तो आप एक बार इसे क्रॉस चेक जरूर कर लीजिएगा कितना समय लेता है प्रकाश की किरण पृथ्वी तक पहुँचने में, ठीक है।
अगला प्रश्न है, पारसेक क्या है दोस्तों? तो पारसेक हमारी दूरी मापने की क्या होती है, सबसे बड़ी इकाई होती है। तो पारसेक भी दूरी को ही मापता है, यानी कि पारसेक भी क्या है, दूरी का ही मात्रक है, लेकिन सबसे दूरी को सबसे अधिक, मतलब सबसे अधिक दूरी को नापता है, सबसे बड़ी इकाई है, मतलब इससे आप जितनी भी दूरी नाप सकते हैं उतनी नाप सकते हैं, ठीक है। तो पारसेक क्या है, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई है। अब बात आती है कि एक पारसेक बराबर कितना होता है, ये इंपॉर्टेंट रिलेशन है। तो एक पारसेक होता है three point two six into प्रकाश वर्ष, ठीक है, यानी कि प्रकाश वर्ष का 3.46 गुना होता है हमारा क्या, पारसेक, यानी कि दूरी की सबसे बड़ी इकाई है, यानी कि सबसे बड़ा मात्रक हमारा पारसेक कहलाता है, जो कि प्रकाश वर्ष का 3.26 गुना होता है, ठीक है, यानी कि साढ़े तीन गुना के आसपास होता है, ठीक है। अब बात आती है कि एक पारसेक बराबर कितना होता है, ठीक है। अब एक पारसेक बराबर होता है 3.26 इंटू, मैंने क्या बताया था आपको कि प्रकाश वर्ष, और प्रकाश वर्ष जो एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है, 9.46 इंटू टेन की पावर 15। तो अगर आप इस पूरे को सॉल्व करते हैं तो आपका आ जाता है 3.08 इंटू टेन की पावर 16, यानी कि एक पारसेक बराबर होता है 3.08 इंटू टेन की पावर 16 मीटर। इसी कारण यह दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई है। अगला प्रश्न, किसी वस्तु द्वारा किसी समय अंतराल में तय किए गए मार्ग की लंबाई को क्या कहते हैं? यानी कि लंबाई किसी वस्तु द्वारा समय अंतराल में लंबाई को क्या कहेंगे दोस्तों, दूरी कहेंगे ना, कितने समय में कितनी दूरी तय कर रहा है, तो ये दूरी, दूरी का मात्रक क्या होता है, मीटर। अब बात करते हैं कि दूरी क्या होती है दोस्तों। दूरी हमारी एक व्युत्पन्न राशि होती है, ठीक है, कौन सी राशि होती है, व्युत्पन्न राशि, क्योंकि मूल राशि नहीं होती है। अगला प्रश्न, किसी वस्तु की प्रारंभिक तथा अंतिम स्थिति की के अंतर को क्या कहते हैं? तो प्रारंभिक तथा अंतिम स्थिति के अंतर को कहते हैं विस्थापन, ठीक है, यानी कि एक निश्चित दो पॉइंटों के बीच की जो दूरी होती है उसे हम कहते हैं विस्थापन, लेकिन किसी भी समय अंतराल में दो पॉइंटों के बीच की दूरी को हम दूरी कहते हैं, ठीक है। विस्थापन का मात्रक भी क्या होता है दोस्तों, मीटर में ही नापते हैं, जबकि दूरी हमारी क्या है, एक अदिश राशि है। तो आप ये भी याद कर लीजिएगा, दूरी अदिश राशि है और विस्थापन क्या है, हमारी सदिश राशि है, ठीक है, तो आप ये भी जरूर याद कर लें। अगला प्रश्न, किसी गतिशील वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी को क्या कहते हैं? तो किसी भी गतिशील वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी होती है वो कहलाती है चाल। जैसे आपने पढ़ा होगा चाल बराबर क्या होता है दोस्तों, वो होता है दूरी बट्टा समय, यानी कि एकांक समय में चली गई दूरी हमारी चाल कहलाती है। अब चाल का मात्रक क्या होता है, तो चाल का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड, क्योंकि दूरी का मीटर हो गया है और समय का सेकंड हो गया, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ से ही वीमा निकालनी बता देता हूँ, ठीक है। चाल बराबर मैंने आपको बताया था दूरी बट्टा समय, तो दूरी को हम, दूरी क्या होती है, लंबाई होती है ना, तो दूरी को हम एल मान लेते हैं, ठीक है, और समय को हम क्या मान लेते हैं, बट्टे में टी मान लेते हैं, ठीक है। अब ये टी ऊपर जाएगा तो एक घात माइनस हो जाएगा, तो चाल का जो विमीय सूत्र होता है वो होता है एल टी माइनस वन, तो आप ऐसे निकाल सकते हैं, ठीक है। और वहीं आपको अगर चाल की मात्रक निकालना है तो दूरी बट्टा समय होता है डी बाई टी, तो दूरी को हम किसमें नापते हैं, मीटर में नापते हैं, मीटर बट्टा सेकेंड, यानी कि इसको हम कहते हैं मीटर पर सेकेंड। चाल का मात्रक क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकेंड, और वीमा क्या हो जाएगी, एल टी माइनस वन। तो आप इस अकॉर्डिंगली सब निकाल सकते हैं, आपको इजीली से पता चल जाएगा, ठीक है। अब बात आती है कि चाल क्या है दोस्तों, चाल हमारी क्या है, अदिश राशि है, ठीक है। चाल क्या है हमारी? अदिश राशि है, ठीक है। अगला प्रश्न है, एकांक समय में कोई वस्तु एक निश्चित दिशा में जितनी विस्थापित होती है उसे क्या कहते हैं? तो एकांक समय में कोई वस्तु एक निश्चित दिशा, देखिए निश्चित दिशा में जो भी चीज़ होगी ना तो वस्तु का वेग कहलाती है। जैसे यहाँ पर विस्थापन था ना निश्चित दिशा में, प्रारंभिक और अंतिम स्थिति एक निश्चित स्थिति थी, वैसे यहाँ पर निश्चित दिशा में जितना भी विस्थापन होता है उसे हम क्या कहते हैं? वेग कहते हैं, ठीक है। वेग बराबर क्या होता है? वेग बराबर होता है विस्थापन बट्टा समय। अब हमारा विस्थापन क्या होता है? विस्थापन भी तो दूरी का ही एक टाइप है ना। विस्थापन यानी कि विस्थापित कितनी हो रही है, लेकिन वो एक निश्चित समय के अंतर्गत है, यानी कि एक निश्चित दिशा में। तो क्योंकि वेग भी हमारी सदिश राशि है, विस्थापन भी हमारी एक सदिश राशि है, तो विस्थापन का मात्रक भी मीटर पर सेकेंड ही होता है और विस्थापक विस्थापन का जो विमीय सूत्र है वो भी एल टी माइनस वन ही होता है, लेकिन एक निश्चित दिशा के लिए इसका प्रयोग होता है। अगला प्रश्न, वेग परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? तो त्वरण हमारा वेग परिवर्तन की दर कहलाती है, ए बराबर D V by D T, ठीक है। वेग वी क्या है यहाँ पर? वेग है, ठीक है। अब त्वरण का मात्रक क्या होता है? मात्रक होता है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो आप इसे भी जरूर याद कर लीजिएगा, त्वरण का मात्रक होता है हमारा मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। और वेग परिवर्तन की दर को ही त्वरण कहते हैं। आपने ए बराबर D V by D T, ठीक है। अगला हमारा बात करते हैं हम, और दोस्तों त्वरण क्या है? त्वरण भी हमारी एक सदिश राशि है, ठीक है। तो आप इसे भी याद कर लीजिएगा। आगे हम बात करेंगे वैसे, और इसका मात्रक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है, ठीक है। और इसकी वीमा अगर पूछी जाएगी तो वीमा होती है एल टी माइनस टू, ठीक है। क्या होती है? एल टी माइनस टू होती है। तो आप वैसे निकाल सकते हैं इजीली, आप इसको आसानी से। अब देखिए दोस्तों, मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताई थी मूल मात्रक, यानी अब मूल राशियाँ। मूल राशियाँ क्या होती है? जो इंडिपेंडेंट रहती है, यानी कि जो किसी से मिलकर बनाई नहीं जा, जाती है, यानी कि जो जिनके अपने ही अलग से मान होते हैं, ठीक है। अब वैसे ही एक आती है दोस्तों व्युत्पन्न राशि, ठीक है। व्युत्पन्न राशियाँ क्या होती हैं? वे राशियाँ जो कि मूल राशियों की हेल्प से बनाई जाती है, यानी कि जो हमारी सात मूल राशियाँ होती हैं या मूल मात्रक होते हैं, उनकी हेल्प से जो मात्रक या फिर राशियाँ बनाई जाती हैं उसे ही हम कहते हैं व्युत्पन्न राशियाँ या व्युत्पन्न मात्रक। तो उन सातों को छोड़कर दोस्तों जितने भी यूनिट सिस्टम आते हैं ना, वो सभी आते हैं हमारे व्युत्पन्न मात्रक में, ठीक है। किसमें? व्युत्पन्न मात्रक में या व्युत्पन्न राशियों में। तो आप बात कर लेते हैं क्षेत्रफल। क्षेत्रफल का विमीय सूत्र क्या होता है? एल टू, ठीक है। और इसका मात्रक क्या होता है? मीटर स्क्वायर, संकेत एम स्क्वायर। तो आपको दोस्तों ये सारे याद करने हैं, इसीलिए मैं आपको यहाँ पर लिस्ट प्रोवाइड करा रहा हूँ, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ इसके बारे में जितना भी मुझे पता है लगभग लगभग। तो क्षेत्रफल का मात्रक मीटर स्क्वायर, ठीक है। आयतन का मात्रक मीटर क्यूब, घनत्व का मात्रक किलोग्राम पर मीटर क्यूब, वेग का मात्रक मीटर पर सेकेंड, त्वरण का मात्रक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और दोस्तों आपको ये सभी याद करने हैं क्योंकि डायरेक्टली एग्जाम में मात्रक पूछे जाते हैं और विमीय सूत्र भी पूछे जाते हैं। और विमा निकालनी मैंने आपको बता दी थी अभी चाल में कैसे निकालनी है, बस आपको लंबाई की जगह पे एल यूज़ करना है, समय की जगह पे टी यूज़ करना है और द्रव्यमान की जगह पे एम यूज़ करना है, ठीक है। और वैसे ही और जो दोस्तों ये सभी व्युत्पन्न मात्रक है ना, ये एसआई सिस्टम में मात्रक हैं, ठीक है। एसआई सिस्टम या फिर आप इसे एमकेएस सिस्टम में भी कह सकते हैं। तो आपको ये सभी याद करने हैं, एसआई मात्रक याद करने हैं। देखिए यहाँ पर इसका संकेत क्या होता है ये याद करना है, और यहाँ पर भी आपको ये सभी चीज़ें याद करनी है। डायरेक्टली एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे आपसे पूछ लेगा कि आवृत्ति का मात्रक क्या होता है, हर्ट्ज होता है, ठीक है। आवृत्ति की वीमा क्या होती है, टी की पावर माइनस वन होती है। तो आपको इसके लिए इसका फॉर्मूला भी पता होना चाहिए। तो इसी कारण मैंने यहाँ पर आपको ये प्रोवाइड करा दे रहा हूँ। एक बार मैं पढ़ देता हूँ इनकी राशियाँ। जैसे क्षेत्रफल का मात्रक क्या होता है, मीटर स्क्वायर, आयतन का मीटर क्यूब, घनत्व का किलोग्राम पर मीटर क्यूब, वेग क्या क्या होता है? मीटर पर सेकेंड। त्वरण का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। बल का होता है न्यूटन। कार्य या ऊर्जा का होता है जूल। शक्ति का होता है वाट। संवेग का होता है किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। कोण का होता है रेडियन, ठीक है। और कोण क्या है? विमाहीन राशि है दोस्तों, ठीक है। ये भी पूछा जाता है कि कोण की विमा क्या होती है, तो कोण की कुछ विमा नहीं होती है, यह एक विमाहीन राशि है। ऐसी कोणीय वेग का जो मात्रक होता है वो होता है रेडियन पर सेकेंड। कोणीय त्वरण का मात्रक होता है रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। आवृत्ति का मात्रक होता है हर्ट्ज। बल आघूर्ण का मात्रक होता है न्यूटन मीटर। जड़त्व आघूर्ण का मात्रक होता है किलोग्राम मीटर स्क्वायर। कोणीय संवेग का मात्रक होता है kilogram metre square per second. गुरुत्वीय क्षेत्र तीव्रता का मात्रक होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। दाब का मात्रक होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। विशिष्ट ऊष्माधारिता का मात्रक होता है जूल पर किलोग्राम केल्विन। विशिष्ट गुप्त ऊष्मा का मात्रक होता है जूल प्रति किलोग्राम। आवेश का मात्रक होता है कूलाम। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है वोल्ट पर मीटर। वैद्युत विभव का मात्रक होता है वोल्ट। विद्युत वाहक बल और वैद्युत विभव दोनों का मात्रक क्या होता है? वोल्ट होता है, ठीक है। वोल्टेज का मात्रक भी वोल्ट होता है। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक होता है कूलाम मीटर। धारिता का मात्रक होता है फैरेड। प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम। प्रतिरोधकता का मात्रक होता है ओम मीटर। प्रेरकत्व का मात्रक होता है हेनरी। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है टेस्ला या फिर वेबर पर मीटर स्क्वायर। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक होता है एम्पियर पर मीटर स्क्वायर। चुंबकशीलता का मात्रक होता है हेनरी पर मीटर। विद्युतशीलता का मात्रक होता है फैरेड पर मीटर। और प्लांक नियतांक का मात्रक होता है जूल पर जूल सेकेंड, ठीक है। तो आपको याद करने और इसके विमीय सूत्र भी याद करने हैं। अब देखिए दोस्तों, मैं आपको सूत्र निकालना थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे हमें कि सपोज that त्वरण का विमीय सूत्र निकालना है, ठीक है। तो ए बराबर क्या होता है? D V by D T होता है। वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं, ठीक है। अब वेग का मैंने आपको विमा निकाल के बताई थी। वेग बराबर क्या होता है? विस्थापन बट्टा समय होता है डी बाई टी। तो डी को हम लंबाई हो गई एल से रिप्रेजेंट करेंगे, टी को समय हो गया टी से रिप्रेजेंट करेंगे। ये टी ऊपर जाएगा तो ये जाएगा एल टी माइनस वन, जो कि वेग की आ गई। तो यहाँ पर वेग की विमा रख देंगे एल टी माइनस वन। अब बट्टा समय की विमा क्या हो जाएगी? डी टी का टी हो जाएगा। तो ये टी की घात ऊपर जाएगी तो क्या हो जाएगी? माइनस में हो जाएगी। तो ऊपर जाके ये क्या हो जाएगा? एल टी माइनस टू, यानी कि जो हमारे त्वरण की विमा हो जाएगी वो हो जाएगी एल टी माइनस टू। तो आप ऐसे करके विमा निकाल सकते हैं अगर आपको फॉर्मूला याद है। ऐसे ही आप बल की विमा देखिए दोस्तों, एफ बराबर क्या होता है? एम ए होता है, ठीक है। द्रव्यमान को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एम से रिप्रेजेंट करते हैं। वैसे ही ए क्या होता है हमारा त्वरण की विमा, थोड़ी देर पहले हमने निकाली थी, क्या आई थी हमारी एल टी माइनस टू। तो इसका बल की जो विमा पूरी निकल जाएगी वो जाएगी M L T minus two, ठीक है। तो विमा में आपको एम एल टी का यूज़ करना है कैपिटल में, और मात्रक निकालने के लिए मात्रक भी आप ऐसे ही निकालेंगे, जैसे कि आपको एफ बराबर एम है, ठीक है, आपको इसका मात्रक निकालना है। तो एम क्या होता है हमारा किलोग्राम होता है, ठीक है। सी जी एस वो एम के एस पद्धति मैंने आपको बताया था, या फिर एस आई सिस्टम. ऐसे ही जो हमारा त्वरण होता है, त्वरण का मात्रक क्या होता है? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, ठीक है। तो बल का मात्रक क्या हो जाएगा? किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और इसी को हम कहते हैं न्यूटन से भी, ठीक है। तो न्यूटन भी इसी को कहा जाता है। अब मैं आपको थोड़ा सा एक माइनर डिफरेंस बता देता हूँ जो कि एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है, ठीक है।
बल का मात्रक, ठीक है, एफ बल का मात्रक जो एम के एस या फिर एस आई सिस्टम में और सी जी एस सिस्टम में, ठीक है। तो बल का मात्रक जो होता है एस आई सिस्टम में वो होता है न्यूटन, ठीक है। और वहीं अगर सी जी एस पद्धति में पूछा जाएगा तो वो होता है डाइन, ठीक है। क्या होता है? डाइन होता है बल का मात्रक। अब बात आती है कि एक न्यूटन बराबर कितना डाइन होता है, तो एक न्यूटन बराबर होता है दस की घात पाँच डाइन। तो ये आपको भूलना नहीं है, एक न्यूटन बराबर होता है दस की घात पाँच डाइन। काफ़ी बार पूछा जाता है एग्जाम में कि सी जी एस पद्धति में बल का मात्रक क्या होता है, डाइन होता है, और एक न्यूटन बराबर कितना डाइन होता है, दस की घात पाँच डाइन होता है, ठीक है। ऐसे दोस्तों एक और चीज़ आती है हमारी पावर यानी कि शक्ति, ठीक है। शक्ति का जो हमारा एस आई मात्रक होता है वो होता है वाट, एस आई या फिर हम कह सकते हैं उसे एम के एस पद्धति में जो मात्रक होता है वो होता है वाट। वहीं अगर सी जी एस पद्धति में हम शक्ति के मात्रक की बात करें तो सी जी एस पद्धति में शक्ति का मात्रक होता है अर्ग। तो आप ये भी याद करिए, एम के एस पद्धति में वाट होता है और सी जी एस पद्धति में क्या होता है दोस्तों, अर्ग होता है, ठीक है। अब बात आती है कि एक वाट बराबर कितना अर्ग होता है, तो एक वाट बराबर होता है हमारा दस की घात सात अर्ग, ठीक है। यानी कि जो एम के एस पद्धति या एस आई सिस्टम में जो मात्रक होता है वह हमेशा सी जी एस और एफ पी एस पद्धति के मात्रक से अधिक होता है। तो आपको ये पॉइंट भी याद करना है, ठीक है। क्या एक न्यूटन बराबर दस की घात पाँच डाइन और एक जूल बराबर दस की घात सात अर्ग। तो और आपको ये विमीय सूत्र तो जरूर याद कर लीजिएगा आप दोस्तों, कम से कम कोण तक के, संवेग तक के तो आप याद कर ही लीजिएगा, ठीक है। ये जो हैं बेसिक लेवल पे ही पूछे जाते हैं, इतने अगर आप ये इनको आपको अगर ये याद हो जाएंगे तो आप इनको आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। अगला बात करते हैं, देखिए दोस्तों अगला हमारा, देखिए मैंने आपको मूल राशियाँ या मूल मात्रक बता दिए, व्युत्पन्न राशियाँ व्युत्पन्न मात्रक बता दिए। अब एक चीज़ और होती है हमारी जिसे हम कहते हैं पूरक मात्रक। पूरक मात्रक क्या होते हैं? वे मात्रक जो न तो मूल होते हैं और न ही व्युत्पन्न होते हैं, उन्हें हम कहते हैं पूरक मात्रक। तो आप ये पॉइंट जरूर याद कर लीजिएगा, पूरक मात्रक जो न तो मूल होते हैं और न ही व्युत्पन्न होते हैं। सात जो होते हैं हमारे मूल मात्रक या मूल राशियाँ होती है, ठीक है, और उसके अलावा जो भी होते हैं वह व्युत्पन्न होते हैं, लेकिन दो को छोड़कर क्या समतल कोण और ठोस कोण जो है हमारे पूरक मात्रक कहलाते हैं, ठीक है। क्या पूरक मात्रक, क्योंकि ये ना तो मूल मूल मात्रक होते हैं और ना ही व्युत्पन्न मात्रक होते हैं। अब देखिए समतल कोण का जो मात्रक होता है वो होता है रेडियन, इसे आर ए डी से प्रेजेंट करते हैं। और ठोस कोण यानी कि सॉलिड एंगल का जो मात्रक होता है वो होता है इस स्टेरेडियन, इसे हम एस आर से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये दो पॉइंट आप जरूर याद कर लीजिएगा। समतल कोण का मात्रक क्या होता है रेडियन, और यह क्या है पूरक मात्रक है। ऐसे ठोस कोण, ये इसका मात्रक क्या होता है स्टेरेडियन, ठीक है। तो ये एग्जाम में पूछा जाता है कि समतल कोण का मात्रक रेडियन, ठोस कोण का स्टेरेडियन, और समतल कोण और ठोस कोण क्या है पूरक राशियां हैं, जबकि रेडियन और स्टेरेडियन क्या है पूरक मात्रक है, जो कि उनसे डायरेक्टली डिफरेंट होता है। तो एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा पूरक मात्रक है, ठीक है, या निम्न में से कौन सा पूरक मात्रक नहीं है, या कौन कौन से पूरक मात्रक है। तो आपको इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये पॉइंट याद करना पड़ेगा, ठीक है। अब ये है दोस्तों कुछ फॉर्मूले जिसकी हेल्प से आप मात्रक निकाल सकते हैं, या फिर इनको आप डेफिनेशंस भी कहते हैं। क्षेत्रफल क्या होता है हमारा, लंबाई गुणा चौड़ाई क्षेत्रफल कहलाता है। इसका मात्रक क्या होता है मीटर स्क्वायर, जो कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ। आयतन क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, इसका मात्रक क्या हो जाता है मीटर क्यूब। वेग क्या होता है, वेग के बारे में भी आपको बताया था, विस्थापन परिवर्तन की दर को वेग कहते हैं, तो इसका मात्रक क्या होता है हमारा मीटर पर सेकेंड, ठीक है।
मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ऐसे ही त्वरण क्या होता है हमारा दोस्तों, वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं, या वेग में परिवर्तन बट्टा समय, इसका जो मात्रक हो जाता है वो होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। और वेग का मात्रक होता है हमारा मीटर पर सेकंड। ऐसे चाल का मात्रक, चाल क्या होता है, दूरी बट्टा समय, उसका भी मीटर पर सेकंड होता है। बल एफ बराबर एम ए, द्रव्यमान गुणा त्वरण हमारा बल कहलाता है। ऐसे ही संवेग दोस्तों, संवेग बराबर क्या होता है, द्रव्यमान इंटू वेग, संवेग कहलाता है हमारा, पी बराबर एम वी, ठीक है। ऐसे ही आवेग, आयोग, आवेग क्या होता है, बल गुणा समय हमारा आवेग कहलाता है, ठीक है। क्या, बल गुणा समय हमारा आवेग कहलाता है, ठीक है। अगला प्रश्न जैसे घनत्व, घनत्व क्या होता है, द्रव्यमान बट्टा आयतन हमारा घनत्व कहलाता है, पी बराबर एम बाई वी, ठीक है। घनत्व क्या होता है, पी बराबर एम बाई वी, ठीक है। अगला प्रश्न कार्य बराबर क्या होता है, बल गुणा विस्थापन, ये हमारा कार्य कहलाता है। गतिज ऊर्जा one by two M V square, एक बट्टा दो गुणा द्रव्यमान इंटू वेग का स्क्वायर, ठीक है, ये हमारा गतिज ऊर्जा कहलाता है। अगला हमारा स्थितिक ऊर्जा वो होती है, वो क्या होती है दोस्तों, द्रव्यमान गुणा गुरुत्वीय त्वरण इंटू ऊंचाई, यानी कि एम जी एच, ठीक है। स्थितिक ऊर्जा क्या होती है, एम जी एच होती है, ठीक है। शक्ति का मात्रक, शक्ति क्या होती है, कार्य इंटू समय। बलाघूर्ण क्या होता है, बल गुणा दूरी। अगला हमारा दाब क्या होता है, दाब बराबर होता है बल बाई क्षेत्रफल। कोण क्या होता है, चाप बट्टा त्रिज्या कोण कहलाता है। आवृत्ति चक्र प्रति सेकंड, यानी कि एक सेकंड में कितने चक्कर तय तय करता है। कोणीय वेग बराबर क्या होता है, कोण बट्टा समय। कोणीय त्वरण बराबर क्या होता है, कोणीय वेग में परिवर्तन बट्टा समय, ठीक है। अगली वाली वीडियो में आपको इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बता दूंगा, ठीक है। कोणीय त्वरण बराबर होता है कोणीय वेग में परिवर्तन बट्टा समय। कोणिक संवेग बराबर होता है संवेग इंटू कोणीय दूरी। जड़त्व आघूर्ण बराबर होता है द्रव्यमान इंटू दूरी का स्क्वायर। घूर्णन त्रिज्या बराबर, घूर्णन त्रिज्या हमारी दूरी ही कहलाती है, ठीक है। गुरुत्वाकर्षण नियतांक क्या होता है, बल इंटू दूरी का स्क्वायर इंटू द्रव्यमान का स्क्वायर, ठीक है। अगला प्रश्न, गुरुत्वाकर्षण विभव क्या होता है, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा इंटू द्रव्यमान, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला जो हमारा पॉइंट है वो है गुरुत्वीय क्षेत्र क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण विभव अपॉन दूरी। प्रतिबल क्या होता है, बल बट्टा क्षेत्रफल। तो आपको ये फॉर्मूले हैं, आपको याद करने पड़ेंगे। विकृति क्या होता है, लंबाई में परिवर्तन बट्टा प्रारंभिक लंबाई, ठीक है। प्रत्यास्थता गुणांक प्रतिबल बट्टा विकृति प्रत्यास्थता गुणांक। पृष्ठ तनाव क्या होता है, बल अपॉन लंबाई पृष्ठ तनाव। और श्यानता गुणांक क्या होता है, बल इंटू दूरी बट्टा क्षेत्रफल इंटू वेग क्या कहलाता है, श्यानता गुणांक। और प्लांक नियतांक होता है ऊर्जा इंटू आवृत्ति। तो आपको ये याद ही करने पड़ेंगे दोस्तों, ये फॉर्मूले हैं, ठीक है। और ये एक हिसाब से इनकी डेफिनेशंस भी कहती है, कहलाती है, ठीक है। ऐसे घनत्व क्या होता है, द्रव्यमान तथा आयतन का अनुपात घनत्व कहलाता है, तो घनत्व बराबर द्रव्यमान बट्टा आयतन, ठीक है। तो आपको ये भौतिक राशियाँ याद करनी पड़ेंगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही करते हैं। आप इसे एक बार जरूर नोट करके रिवीजन कर लीजिएगा। एग्जाम में यहाँ से एक प्रश्न जरूर पूछा जाएगा, हमेशा प्रत्येक एग्जाम में पूछा ही पूछा जाता है। So thank you friends, thanks for watching this video, see you next time.